इस वाले क्वेश्चन पर नजर मारिएगा, प्रॉब्लम फॉर प्रैक्टिस है साथ में। हमसे कह रहा how far from the earth must a body be along a line towards the sun. कह रहा है कि अर्थ ये है और सन ये है, तो अर्थ और सन के बीच में, बीच में कोई पॉइंट ऐसा है, कोई पॉइंट ऐसा है जहां पर ग्रेविटेशनल पुल अर्थ का और सन का एक पर्टिकुलर बॉडी को बैलेंस कर रहा। How far from the earth must a body be along a line towards the sun so that the sun's gravity pull on it balances that on the earth. कहने की बात यह है कि यहाँ पर एक आपने बॉडी रखी है इस पी पॉइंट पर, जो मास बॉडी पी पॉइंट पर रखी हुई है, let us suppose कि उसका मास स्मॉल एम है, तो क्या होगा, जो ये सन है इसका मास आपने कैपिटल एम ले रखा है, एम एस, और ये हो जाएगा मास ऑफ अर्थ। तो क्या होगा, ये सन इसको अट्रैक्ट करेगा, ग्रेविटी सन की इसको अट्रैक्ट करेगी, साथ में यहाँ पर ग्रेविटेशनल फोर्स जो है वो अर्थ का भी लग रहा होगा। तो दोनों के फोर्स इक्वल और अपोजिट लगने की वजह से यहाँ पर नेट फोर्स जीरो निकल कर आएगा। It means इस पी पॉइंट पर एम ऑब्जेक्ट जो है वो बैलेंस हो जाएगा। तो आपको ध्यान ये देना है, आपको ध्यान ये देना है कि ये फोर्स हो गया F M, mass of sun ना फोर्स ऑफ सन, ऐसा दिखाओ, बैलेंस करना। तो आपसे पूछ रहा है how far, कितनी दूर। तो let us suppose कि मैं अर्थ से यहाँ तक की डिस्टेंस को मैं एक्स मान रहा हूँ और यहाँ से यहाँ तक की टोटल डिस्टेंस दे रखी है one point five into ten की पावर टेन, किलोमीटर में है, किलोमीटर को मीटर में कन्वर्ट करूंगा तो टेन की पावर थ्री से मल्टीप्लाई, दस ये है, तीन ये हो गए, दस की पावर तेरह, तो one point five into ten की पावर थर्टीन मीटर में वैल्यू आ जाएगी। किस किस की, ये टोटल यहाँ से यहाँ तक की। तो यहाँ से यहाँ तक की जो डिस्टेंस दे रखी है आपको वो one point five into ten की पावर थर्टीन मीटर में दे रखी है। अच्छा, ये हिस्सा एक्स है तो ये हिस्सा कितना बचेगा, ये हिस्सा कितना बचेगा, ये बचेगा one point five into ten की पावर थ्री, थर्टीन में से माइनस कर दो एक्स को, है ना। आप खुद देखें ये हिस्सा एक्स है, टोटल one point five into ten की पावर थर्टीन है, ये हिस्सा एक्स है, तो ये हिस्सा कितना बचा, ये बचा one point five into ten की पावर थर्टीन माइनस के एक्स। ऐसा क्यों कर रहे हैं, क्योंकि आपको पता है कि दोनों ही फोर्सेस को निकालना है, तो दोनों फोर्स निकालने के लिए आपको गैप जरूर चाहिएगा दोनों के बीच का, मतलब मास बॉडी के बीच का। तो आप ये देखेंगे force on a body due to earth. Earth कितना फोर्स लगा रही होगी उसको आपने एफ ई कह दिया, तो आप कहोगे कैपिटल जी मास उस ऑब्जेक्ट का और मास ऑफ अर्थ ऐसे ही रहेगा। नीचे गैप, गैप आपने मान रखा एक्स, तो इसका स्क्वायर, इसको इक्वेशन वन कह दो। मास सन, सॉरी फोर्स सन कितना लगा रहा होगा वो देखेंगे तो कैपिटल जी, मास उस ऑब्जेक्ट का जिस पर लग रहा है वो मास ऑफ सन, नीचे आ जाएगा 1.5 इंटू टेन की पावर 13 माइनस एक्स, इसका स्क्वायर, ये हो जाएगा सेकंड। ठीक है, ये दोनों एक दूसरे को बैलेंस कर रहे हैं अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन। मैं नहीं कह रहा, कह रहे हैं कि एफ ई जो है ये बराबर है एफ एस के, equal in magnitude but opposite in direction, ये भी कह सकते हो। और आप ये कह सकते हो कि एफ ई जो है वो एफ एस के बराबर है मैग्नीट्यूड में। रखोगे value G M M E नीचे एक्स का स्क्वायर बराबर F S G M M S upon 1.5 into ten की पावर 13 माइनस एक्स। जी से जी कटा, एम से एम कटा, तो यहाँ पर स्क्वायर ये भी था। मास ऑफ सन दे रखा है तो इसको अभी एम ई ऐसे ही रहने दो, ये एक्स स्क्वायर ऐसे ही रहेगा। मास ऑफ सन दे रखा, मास ऑफ सन कितना है हमसे कह रहा है मास सन का जो है वो 3.25 टाइम्स है अर्थ के मुकाबले में, तो आप मास ऑफ सन लिखेंगे 3.24 टाइम्स मास ऑफ अर्थ, खत्म। ये 1.5 इंटू टेन की पावर 13 माइनस के एक्स, इसका होल का स्क्वायर। मास ऑफ अर्थ से मास ऑफ अर्थ खत्म हो गई। ठीक है, वैल्यू पुट कर देते हैं आगे को, और ये हो जाएगा वन अपॉन एक्स का होल स्क्वायर। अब ये 3.24 इंटू टेन की पावर 5 है, तो मैं ये रूट में कह सकता हूँ रूट 3.24 इंटू टेन की पावर 5 और नीचे 1.5 इंटू टेन की पावर 13 माइनस के एक्स, ये पूरे के ऊपर होल का स्क्वायर लगा दूँगा। देखो ये वैल्यू ये लिखी हुई है, स्क्वायर से रूट हट जाएगा, ऊपर वाला आ जाएगा और ये स्क्वायर नीचे पहुँच जाएगा। तो इसी को मैंने एक नए तरीके से लिख दिया। ऐसा इसलिए किया है ताकि ये स्क्वायर एक दूसरे को कैंसिल आउट कर दें। करने के बाद में यहाँ से बचेगा वन अपॉन एक्स, ये आ जाएगा स्क्वायर रूट 3.5। इसको सॉल्व करेंगे तो देखो 3.5, एक काम कर लो दो ज़ीरो ख़त्म कर दो, 324 हो जाएगा ये, तो दो ज़ीरो इसके ख़त्म हो जाएँगे तो इसका हो जाएगा 1000। दो ज़ीरो ख़त्म करने के बाद में तीन ज़ीरो बचेंगे, तीन ज़ीरो को आप 1000 बोलते हो, तो 324 जो है ये 18 का रूट है, है ना। और नीचे 1.5 इंटू टेन की पावर 13 ये ऐसे चल रहा होगा माइनस के एक्स, तो वन अपॉन एक्स ये ऐसे ही है। 324 अगर रूट के अंदर है तो इसका मतलब ये है कि ये 18 है, एक हज़ार में से मैं सौ को निकाल सकता हूँ दस की फॉर्म में और रूट के अंदर रह जाएगा टेन। तो टेन जो है अगर रूट में से निकालोगे तो कहीं ना कहीं वैल्यू आ जाएगी three point three one, three point three three कर दो, देख लेते हैं थ्री पॉइंट थ्री थ्री, क्योंकि कैलकुलेशन में तो मैं कर माहिर हूँ, आप लोगों की दुआ है। थ्री पॉइंट थ्री थ्री की थ्री पॉइंट थ्री थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये ज़्यादा आ रहा है, तो आप रूट टेन की वैल्यू रख दो। रूट टेन की वैल्यू कितनी होती है, थ्री पॉइंट वन सिक्स, तो आप थ्री पॉइंट थ्री थ्री ना कह करके आप थ्री पॉइंट वन सिक्स कर दें। रूट टेन की वैल्यू मैंने हाथों हाथ बाहर को निकाल दी, रूट में से तीन सौ बीस अट्ठारह की फॉर्म में निकल गया, यहाँ से एक हज़ार है तो एक हज़ार को मैं दस इंटू हंड्रेड कह सकता हूँ, तो हंड्रेड का टेन निकल कर आ गया रूट से बाहर, और जो दस बचा उस रूट में वैल्यू होती है उसकी थ्री पॉइंट वन सिक्स, नीचे कितना चल रहा वन पॉइंट फाइव इंटू टेन की पावर थर्टीन माइनस के एक्स। सॉल्व कर लो आंसर पारो, क्रॉस मल्टीप्लाई, या फिर एक काम करो इसका उल्टा कर दो। जब इसका उल्टा करोगे तो ये एक्स अपॉन वन हो जाएगा, तो ये भी उल्टा हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा वन पॉइंट फाइव इंटू टेन की पावर थर्टीन, लेकिन फिर भी क्रॉस मल्टीप्लाई तो फिर भी करनी पड़ेगी, हाथों हाथ क्रॉस मल्टीप्लाई करो तो ये हो जाएगा वन पॉइंट फाइव इंटू टेन की पावर थर्टीन, इसकी वन के साथ हो रही है माइनस एक्स, और ये इसके साथ मल्टीप्लाई कर जाएगा तो ये हो जाएगा अट्ठारह इंटू इकतीस दशमलव छः, क्योंकि पॉइंट एक प्लेस उधर को चले जाएगा जब दस मल्टीप्लाई में जाएगा तो, ठीक है भाई। और एक्स भी है तो ये वाला एक्स उधर जाकर प्लस में हो जाएगा, तो वैल्यू आ जाएगी वन पॉइंट फाइव इंटू टेन की पावर थर्टीन, ये एक एक्स जोड़ोगे उधर जाके तो इकतीस दशमलव छः की अट्ठारह से मल्टीप्लाई कर लो, इकतीस दशमलव छः की अट्ठारह से मल्टीप्लाई, तो आठ छः अड़तालीस का आठ कैरी फोर, आठ ही कम आठ चार बारह का दो हासिल लगा एक, आठ तीन चौबीस और एक पच्चीस का पच्चीस ही पच्चीस, एक छक्का छः एक तीन एक तीन, ये हो जाए आठ आठ छः पाँच, डेसिमल एक के बाद तो पाँच सौ अड़सठ दशमलव आठ, पाँच सौ अड़सठ ही आ रहा है क्या, आठ छंग अड़तालीस का आठ कैरी चार, आठ ही कम आठ चार बारह का दो हासिल लगे आठ तीन चौबीस और एक पच्चीस का पच्चीस पच्चीस, तीन सौ सोलह ऐसे रहेंगे तो आठ ऐसे आ जाएगा, छः और दो आठ ये भी ऐसे होगा, पाँच और एक छः, सही है, पाँच सौ अड़सठ दशमलव आठ, तो वैल्यू आ जाएगी पाँच सौ अड़सठ दशमलव आठ एक्स। अगली स्लाइड पर ले जाएं इसको, ले जाते हैं, ले जाते हैं, बिल्कुल ले जाते हैं, और ये माइनस का एक्स उधर जाकर प्लस का एक्स हो जाएगा, तो पाँच सौ अड़सठ में एक जोड़ोगे तो पाँच सौ उनसठ हो जाएगा, प्लस का वन ऐड कर दोगे तो भाई ये पाँच सौ उनसठ हो जाएगा, पाँच सौ उनसठ दशमलव आठ, तो ये वैल्यू हो जाएगी one point five into ten की पावर थर्टीन, और ये हो जाएगा पाँच सौ उनसठ दशमलव आठ एक्स। क्लियर है, पाँच सौ उनसठ दशमलव आठ एक्स ये हो गया, one point five into ten की पावर थर्टीन ये हो गया। अभी एक सेल बचा हुआ है, बैटरी डाउन कभी भी हो सकती है, आवाज़ बंद हो जाए तो समझ जाना कि बैटरी डाउन हो गई। सेल मैं इसको चेंज कर दूं क्या हाथों हाथ, सेल चेंज कर देता हूँ यार, पता तो है ना आप लोगों को।
अरे हो सकता है यार ये क्वेश्चन खींची जाए इसमें, देख लेते हैं, ख़त्म तो हो चुका। अब मुझे क्या करना है, ये वैल्यू थी 1.5 इंटू टेन की पावर थर्टीन को डिवाइड में, इसके डिवाइड में आ जाना है, कौन सा आएगा? 1.5 पॉइंट इंटू टेन की पावर थर्टीन के डिवाइड में आ जाएगा पाँच सौ उनसठ दशमलव आठ। इसको 560 नहीं कह सकते, अप्रोक्सीमेटली कह सकते हैं, तो मैं इसको 560 ही कहूँगा। पाँच सौ उनसठ है यार दशमलव आठ, तो इसको 560 कह सकते हैं अप्रोक्सीमेटली। तो ये 560 से भाग कर दी, इधर एक्स बचा। सोल्व कर लो, आंसर पा लो, इसको 1500 कर लो आप। जब 1500 करोगे तो 560 ही ऐसे रहेगा, तो 1500 कर रहे हो तो इसका मतलब ये है कि दो ज़ीरो और लेकर आए हो, पॉइंट को आप इधर ले गए तो तीन खत्म हो जाएगा, टेन की पावर टेन रह जाएगा। क्यों? क्योंकि 1.5 point into ten की पावर टेन, टेन की पावर टेन इंटू टेन की पावर थ्री कर रहे हो, तो ये एक हज़ार से मल्टीप्लाई करोगे तो ये 1500 नहीं हो जाएगा। खुद सोचो, एक हज़ार से मल्टीप्लाई करके और टेन की पावर टेन ऐसे रहने दो। तो ये कैलकुलेशन कुछ मैंने ऐसे करके दिखाई है। तो यहाँ क्या चल रहा, एक्स चल रहा, तो एक्स इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, पंद्रह सौ को, पंद्रह सौ को भाग कर दो पाँच सौ साठ से, तो पाँच तिया पंद्रह, पाँच दूनी दस, तो ये हो जाएगा पाँच दूनी दस ग्यारह सौ बीस, क्योंकि छः दूनी बारह एक सौ बीस तो ये हो गया, तो ग्यारह सौ बीस हो गया। घटाओगे ग्यारह सौ बीस को तो ये जीरो, दस में से दो, दो निकालेंगे तो आठ बचेगा, चार में से एक निकालेंगे तीन बचेगा, तीन सौ अस्सी नहीं जा रहा, लगा देंगे पॉइंट, बढ़ा देंगे जीरो, तो पाँच छः तीस, पाँच सत्ते पैंतीस, सात बार चला जाएगा अप्रोक्सीमेट। तो ये हो जाएगा two point seven into ten की पावर टेन। ठीक है, इतने मीटर के डिस्टेंस पर x is equal to two point seven into ten की पावर टेन मीटर के डिस्टेंस पर टू पॉइंट सेवन, हाँ देखो आगे ना आगे value two point seven into ten की पावर सेवन, ये किलोमीटर में है, अगर मीटर में कन्वर्ट करोगे तो टेन की पावर थ्री से मल्टीप्लाई कर दोगे टेन की पावर सेवन की, तो टेन की पावर टेन रह जाएगा। तो अप्रोक्सीमेट आंसर आ चुका है टू पॉइंट सिक्स थ्री, हमारा है टू पॉइंट सेवन, बात वही है, अप्रोक्सीमेट ले लिया था हमने यहाँ पर, पाँच सौ साठ जो था वो अप्रोक्सीमेट वैल्यू ले ली थी। ठीक है, पाँच सौ उनसठ दशमलव आठ था तो अप्रोक्सीमेट पाँच सौ साठ कर लिया था आपने, तो वैल्यू में थोड़ा सा चेंज आ गए। तो आप यही कहोगे कि सन से, सॉरी अर्थ से 2.7 पॉइंट सेवन इंटू टेन की पावर टेन डिस्टेंस, टेन की पावर टेन मीटर डिस्टेंस अवे जो ग्रेविटेशनल पुल है सन का और अर्थ का, एक दूसरे को बैलेंस कर देगा किसी पर्टिकुलर मास बॉडी के लिए। क्वेश्चन का सॉल्यूशन समझ में आ गया आपको? आप पहले मुझे ये बताएं कि क्वेश्चन का सॉल्यूशन समझ में आया? अगर आया है तो यार ग्रेविटी के मैंने बड़े सारे क्वेश्चन डाल रखे हैं, लगभग सारे क्वेश्चन ही अपलोड हो चुके हैं, बहुत कम क्वेश्चन हैं जो रह गए हैं, तो जाकर के सारे क्वेश्चंस को देखो, आप लोगों के लिए ही डाल रखे हैं ताकि आप लोग जैसे इस क्वेश्चन को देख रहे हो वैसे उन्हीं क्वेश्चंस पर भी प्रैक्टिस करो। सारे क्वेश्चंस पर प्रैक्टिस करोगे तो आपका फायदा। साथ में इसके वेरी शॉर्ट डाल रखे हैं, तो वेरी शॉर्ट्स का सबसे बड़ा बेनिफिट ये मिलेगा कि आपके छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे, साथ में एमसीक्यू करने में आपको बड़ी मदद मिलेगी। चलिएगा अगले क्वेश्चन में मुलाकात करते हैं। Thank you so much. हो साथी रे तेरे बिना भी।